एक तरफ जहां कोरोना वायरस को लेकर पूरे भारत में हाहाकार मचा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ JANJGIR-CHAMPA जिले के झर्रा गांव के सरपंच पुत्र की मनमानी सामने आई है, जहां लॉकडाउन होने के बाद भी भीड़ इकट्ठी कर मछली पकड़ने का काम किया जा रहा है।
समझ गए ना?
दरअसल मामला JANJGIR-CHAMPA जिले के सारा गांव थाना अंतर्गत ग्राम झर्रा का है, जहां सरपंच पुत्र के संरक्षण में पंचायत के निस्तारी तालाब में सरपंच पुत्र रोहन साहू ने भीड़ इकट्ठा कर मछुआरा समिति के लोगों से मछली पकड़ने का काम करवा रहा था। जब इसकी शिकायत डायल 112 पर की गई तो मौके पर पहुंची टीम ने आरोपियों को पकड़ा जरूर, लेकिन उन लोगों के ऊपर कार्रवाई करने के बजाय छोड़ दिया। ऐसे में पुलिस प्रशासन के ऊपर उठ रहे सवाल का जवाब देना अब महंगा पड़ रहा है।
पेड़ नहीं लगा है, ये शासकीय तालाब है और इसमें विगत दो वर्ष से काम का पेंडिंग था यहाँ पर, और इस वर्ष इसमें रोजगार गारंटी का काम चलना है। धारा चवालीस का कोई उल्लंघन नहीं हो रहा है। जितने भी मेरे काम करने वाले हैं, सुनिए, जितने भी मेरे काम करने वाले हैं वो सब एक एक मीटर की दूरी जो गवर्नमेंट रूल है उसके अनुसार से यहाँ काम कर रहे थे। और ये आज की जो जाली है ये अंतिम जाली है, फिर इसके बाद जो ठेकेदार आज का आज के बाद इसमें जाल भी नहीं मार पाएगा। और हम लोग इसको रोजगार गारंटी में काम करने के लिए जनता में जो पैसा है, जो पंचायत का पैसा है, जनता में वितरण हो, इस जो सेवा की दृष्टि से काम करने के लिए हम ये काम मतलब आज हुआ है।
एक तरफ
आप अच्छा बोल रहे हैं सर, आपका जो यानी प्रश्न वाजिब है, लेकिन क्या होता है राजनीति में, मैं अभी चुनाव जीत कर आया हूँ, एक डेढ़ माह हुआ है, राजनीति में पक्ष और विपक्ष मतलब होता है, तो जो मेरे या तो पार्टी विरोधी हैं या कुछ लोग मुझे चुनाव मत जीतना मतलब यानी मत जीते ऐसा चाह रहे थे, और वो नहीं, वो निजी मामला का ही उपयोग कर रहे हैं, वो वो निजी मामला का ही उपयोग कर रहे हैं। वो खुद नहीं चाहते कि यहाँ का इस इस झर्रा का विकास हो, और वो खुद आदमी यहाँ भीड़ लेकर आए थे। हम लोग उल्लंघन नहीं किए हैं और मेरे पंचायत का कोई भी प्रतिनिधि और कोई भी इसका उल्लंघन नहीं किया है। और आज आ, आज जब पत्रकार लोग आए, यहाँ आए हैं तो कोई ना कोई तो आपसे बात यानी जैसे रखा होगा कि झर्रा में उल्लंघन यानी कर रहे हैं, तो जो पत्रकार लोगों को बुलवाए हैं, एक सौ बारह को बुलवाए हैं, वो खुद जबरदस्ती यहाँ आकर इकट्ठा हुए थे।
दिलचस्प बात यह है कि इस गांव में कोरोना वायरस की संदिग्ध 10 मरीज को होम आइसोलेशन में रखा गया है, लेकिन इस गांव के सरपंच पुत्र और पुलिस की लापरवाही से गांव के लोगों के ऊपर कोरोना वायरस का संक्रमण फैल न जाए, इसका डर बना हुआ है।
khabar madhya pradesh के लिए JANJGIR-CHAMPA से कृष्णा टंडन की रिपोर्ट।